यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। यूँ तो परमात्मा को सभी बच्चे याद करते हैं, परंतु ईश्वरीय याद का अनुभव हर एक को अलग-अलग होता है और इसलिए परमात्मा प्राप्तियां भी किसी को ज़्यादा किसी को कम होती हैं, बराबर नहीं होती। ईश्वरीय शक्तिशाली यथार्थ याद का अनुभव, आधार और उससे प्राप्तियां क्या होती हैं, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 7 अक्टूबर 75 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है महारथी वत्सों का अलौकिक मिलन। भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि महारथी और सब बच्चे अमृतवेले जब रूह रूहान करते हैं तो महारथियों की रूह रूहान और मिलन मुलाकात और अनेक आत्माओं के मिलन और रूह रूहान में क्या अंतर होता है। सब सबसे पहले मिलन मुलाकात और रूह रूहान दोनों में क्या अंतर है?
वास्तव में जब हम परमात्मा से योग लगाते हैं सवेरे सवेरे विशेष करके, तो उसमें कुछ अंदर की भावनाओं का लेन देन होता है जिसको हम रूह रिहान कहते हैं।
जी,
जैसे रूह आत्मा बन करके परमात्मा से बातें करती है, जिसको हम रूह रिहान कहते हैं। मिलन तो दृष्टि से भी हो सकता है, एक दूसरे के समीप आने से मिलन का अनुभव होता है, लेकिन मिलन के साथ साथ आपस में जब वार्तालाप शुरू होती है अंदर की दिल की भावनाओं की, उसको रूह रिहान कहते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि ये जो गायन है कि आत्मा परमात्मा में लीन हो जाती है, यह कहावत किस रूप में रॉन्ग है? क्योंकि एक शब्द बीच से निकाल दिया है, सिर्फ लीन शब्द नहीं है लेकिन लवलीन।
भक्ति मार्ग के अंदर एक मान्यता है कि आत्मा परमात्मा में समा जाती है, और उसके लिए एक बहुत सुंदर दृष्टांत वो लोग देते हैं कि जैसे सागर में कोई बूंद गई, बुदबुदा सागर में समा गया।
जी।
तो आत्मा अगर इसे सागर में बूंद की तरह समा जाएगी तो उसका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा।
हम्म। जी।
वो तो अनादि और अविनाशी सत्ता है। तो परमात्मा कहते हैं ये जो शब्द भक्ति में यूज किया गया कि आत्मा लीन हो जाती है, वास्तव में लीन नहीं होती, वो लवलीन प्यार में समा जाती है।
हम्म, हम्म।
उनके प्यार में समान बन करके जैसे समा जाती है, उसको हम लवलीन कहते हैं।
जी।
तो ये जो लीन शब्द है उसके बीच से लव शब्द, प्यार का शब्द हटा दिया है।
ऐसा परमात्मा कहते हैं, एक शब्द है लीन, एक लव में लीन। जो कोई अति स्नेह से मिलते हैं तो उस समय स्नेह के मिलन के शब्द क्या निकलते हैं? यह तो जैसे कि एक दूसरे में समा गए हैं या दोनों मिलकर एक हो गए हैं। ऐसे ऐसे स्नेह के शब्दों को उन्होंने इस रूप से ले लिया है। यह जो गायन है कि वे एक दूसरे में समा कर एक हो गए, यह है जैसे कि महारथियों का मिलन।
कई बार जो बहुत दिनों के बाद आपस में मिलते हैं और बहुत नज़दीक के फ्रेंड्स होते हैं, तो ऐसे गले मिलते हैं जैसे दोनों मिल करके एक हो गए, समा गए, एक दूसरे को छोड़ते भी नहीं, बहुत देर तक ऐसे मिलन मनाते रहते हैं।
जी। हम्म।
परमात्मा कहते हैं इसके लिए बहुत प्रेम स्वरूप स्थिति चाहिए। आत्मा परमात्मा के साथ इतना स्नेह से मिले जैसे दोनों एक हो गए, समा गए, तो वो मिलन लवलीन स्थिति वाला मिलन है। दो का अस्तित्व जैसे एक में मिल गया। इसी को ही भक्ति मार्ग के अंदर समाना शब्द या लीन होना शब्द कहा गया है।
हम्म।
और उसके लिए सोचते हैं कि हम मोक्ष में चले जाएंगे, हम आत्मा ब्रह्म घर में समा जाएंगे।
हम्म।
ब्रह्म को ही लोग ईश्वर मान रहे हैं, जबकि परमात्मा ने अपना परिचय दिया कि मैं ब्रह्मलोक का निवासी हूँ।
जी। जी।
ब्रह्म ही ईश्वर नहीं है, ब्रह्म घर है और उस घर में रहने वाला मैं ईश्वर अलग हूँ।
हम्म। जी।
कहते हैं आत्मा परमात्मा बहुत समय से अलग रहे, बहुकाल अलग रहे हैं।
हाँ जी।
तो जब आत्मा परमात्मा का मिलन होता है तो इतना स्नेह उत्पन्न होता है कि जैसे कोई खोया हुआ मिल गया, और जब आपस में मिलते हैं तो समा जाते हैं।
हम्म।
तो इसको ही लवलीन स्थिति कहते हैं, जिसमें दो नहीं एक दिखाई देते हैं।
हम्म, ये स्मृति आनी चाहिए कि हम बहुत काल से परमात्मा के अलग हुए हैं और उस ब्रह्म महातत्व के अंदर हम पहले निवास करते थे। परमात्मा कहते हैं कि बाप में समा गए, अर्थात बाप का स्वरूप हो गए। ऐसा पावरफुल अनुभव महारथियों को ज़्यादा होगा। बाकी और जो हैं वह खींचते हैं, स्नेह शक्ति खींचने की कोशिश करते हैं, युद्ध करते करते समय समाप्त कर देंगे, लेकिन महारथी बैठे और समाये। उनका लव इतना पावरफुल है जो बाप को स्वयं में समा देते हैं।
वास्तव में हम सब योग करते हैं, लेकिन जो जितना आत्मा शुद्ध है, पवित्र है और सच्चे दिल का जिसका प्यार है, वो जब सामने आती है, परमात्मा की याद में बैठती है, तो ऐसे अनुभव करती है जैसे मैं आत्मा इस शरीर से अलग होकर के परमात्मा में समा गई, उसके प्यार में खो गई। वार्तालाप भी बंद हो जाती है, वो अनुभव में खो जाते हैं।
हम्म।
अनुभव का ही संकल्प रहता है, इधर उधर के सब संकल्प शांत हो जाते हैं। दूसरी आत्माएं जो हैं वो खींचती हैं स्नेह को, वो रूह रिहान करती हैं, बातें करती हैं, परमात्मा से हमें ये मिला, ये मिला, ये मिला। अलग प्रकार का योग हो जाता है और कई बार वो समय पूरा हो जाता है उसी बातों में ही, अनुभव में खोते नहीं हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं बच्चे ऐसा मिलन होना चाहिए, जब आप बैठते हो याद की यात्रा में तो संकल्प करते ही जैसे आत्मा परमात्मा में समाने का अनुभव करे, प्यार में खो जाए।
हम्म।
लेकिन वो तभी हो सकता है जब अंदर की बहुत शुद्धता हो। अगर किसी भी देहधारी से, किसी भी वस्तुओं से प्यार है तो इस प्यार में अनुभव में मेहनत लगती है, फिर युद्ध चलती है, युद्ध में समय जाता है, उसको कट करेंगे, इधर जोड़ेंगे, तब योग लगेगा।
जी। हम्म। हम्म। परमात्मा कहते हैं कि बाप और बच्चा समान स्वरूप की स्टेज पर होंगे। जैसे बाप निराकार वैसे बच्चे, जैसे बाप के गुण वैसे महारथी बच्चों के भी समान गुण होंगे। मास्टर हो गए ना, तो महारथी बच्चों का मिलन अर्थात लवलीन होना, बाप में समा जाना।
दोनों का रूप तो एक ही है, आत्मा और परमात्मा दोनों ज्योति बिंदु रूप है, लेकिन रूप के साथ साथ गुणों में अंतर है।
जी।
परमात्मा सर्व गुणों का सागर है। बच्चे नंबरवार गुणों में संपन्न बनते जाते हैं, जिसके अंदर जितने गुण समाते जाते हैं उस गुणों के आधार से आत्मा परमात्मा के समीपता का अनुभव करती है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं ऐसे मेरे बच्चे जो गुणवान हैं, समान है मेरे, जो परमात्मा के गुण हैं वो बच्चों के गुण हैं, ज्ञान, प्रेम, आनंद, शक्ति, सुख, जिसका वो सागर है, बच्चे उसका स्वरूप बन जाते हैं। तो आत्मा और परमात्मा का मिलन ऐसा होता है जैसे दो नहीं एक हैं।
हम्म।
लेकिन जो सिर्फ इन गुणों को धारण करने की मेहनत कर रहे हैं, संपूर्ण गुणवान नहीं बने हैं, उनको इस योग में मेहनत लगती है, अनुभव नहीं होता है।
जी। हम्म, और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि समा जाना अर्थात समान स्वरूप का अनुभव करना।
उस समय बाप और महारथी बच्चों के स्वरूप और गुणों में अंतर नहीं अनुभव करेंगे। साकार होते हुए भी निराकार स्वरूप के लव में खोए हुए होते हैं, तो स्वरूप भी बाप समान हो गया, अर्थात अपना निराकारी स्वरूप प्रैक्टिकल स्मृति में रहता है। जब स्वरूप बाप समान है तो गुण भी बाप समान, इसलिए महारथियों का मिलना अर्थात बाप में समा जाना।
ये स्टेज जो है ये बहुत कम समय बन पाती है, क्योंकि हम सब साकार शरीर में हैं और परमात्मा निराकार रूप में है। तो जब ये मिलन होता है, जब हम आत्मा इस देह से बिल्कुल डिटैच होती है, जब इसको हम भूलते हैं, साकार स्वरूप को भूल करके जब आत्मिक स्वरूप में हम स्थित होते हैं कि मैं एक लाइट हूँ, मैं एक ज्योति बिंदु आत्मा हूँ, उस स्वरूप में स्थित होते हैं, तब समानता का और समाने का अनुभव होता है।
हम्म।
और ये स्थिति जो है सदाकाल नहीं रहती, कुछ समय स्थायी रह सकती है। इसको ही हम लोग योग की पावरफुल स्टेज कहते हैं, ज्वालामुखी स्टेज कहते हैं, लाइट माइट हाउस की स्टेज कहते हैं।
जी।
नाम भिन्न भिन्न है, लेकिन वो एकदम समाने वाली स्टेज, लवलीन स्टेज है, पावरफुल स्टेज है।
हम्म, पावरफुल स्टेज, परमात्मा कहते हैं कि जैसे नदी सागर में समा सागर स्वरूप हो जाती है, अर्थात सर्व बाप के गुण स्वयं में अनुभव होते हैं। जो ब्रह्मा का अनुभव साकार में था वह महारथियों का भी होगा, ऐसा अनुभव होता है। यह है सागर में समा जाना, अर्थात स्वयं के संपूर्ण स्टेज का अनुभव करना। यह अनुभव अब ज़्यादा होना चाहिए।
वास्तव में परमात्मा हम सबको एक तरफ मिसाल दे रहे हैं सागर और नदी का।
जी।
नदियाँ जाती हैं, सागर के अंदर प्रवेश होते ही उनका अपना अस्तित्व समाप्त हो जाता है। सागर का ही गुण, उसके स्वरूप उसके अंदर आ जाते, पानी के अंदर भी। तो परमात्मा कहता है जब आप बच्चे इस तरह से योग करते हो, जैसे आत्मा नदी सागर में गई, समा गई, तो परमात्मा के जो गुण हैं, शांति का सागर, प्यार का सागर, सुख का सागर, वो सब गुण आत्मा के अंदर अनुभव होने लगेंगे।
जी।
वो मास्टर उसका बन जाएगा। उसके द्वारा कई आत्माओं को ये अनुभव होने लगेगा जैसे ये मास्टर भगवान है, माना वो गुण उसके अंदर चरित्र में, जीवन में उतर आएंगे।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है योग कर रहे हैं लोग, कई लोग कहते हैं हमारा योग बड़ा अच्छा है, लेकिन उसकी रिजल्ट तो दिखाई दे कि अगर हम परमात्मा के शांति, प्यार, सुख के सागर में समाते हैं तो समाने के बाद उसका स्वरूप, उसके गुण हमारे जीवन में दिखाई देने चाहिए।
हम्म। हाँ जी। बिल्कुल।
हम योग कर रहे हैं एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, कहते कभी कभी कहते हैं आठ घंटा, और आठ घंटा कोई किसी के साथ समाया हुआ हो फिर भी उसके संग का रंग न लगे, ये संभव नहीं लगता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
यथार्थ योग अगर है तो वो जो परमात्मा के गुण हैं, जो उसका स्वरूप है, साकार में रहते भी हमारे चलन से, हमारे व्यवहार से, हमारे बोलचाल से लोगों को अनुभव होगा। ये मास्टर शांति के सागर हैं, इनके समीप आते ही शांति के वाइब्रेशन आते हैं, सुख के वाइब्रेशन आते हैं, बहुत अच्छा लगता है। क्या है, हमारे योग की शक्ति है।
हम्म।
लेकिन योग की शक्ति कैसे आई? जब हम परमात्मा में समाने का अनुभव करते हैं।
हम्म।
समा गए तो वो सारे गुण हमारे जीवन में आ गए।
बिल्कुल। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि हर संकल्प से वरदानी, नज़र से वरदानी, नज़र से निहाल करने वाले बाप दादा हर बच्चे की समीपता को देखते हैं। समीप अर्थात समा जाना। अमृत वेले का टाइम है विशेष, ऐसा पावरफुल अनुभव करने का है। ऐसे अनुभव का प्रभाव सारा दिन चलेगा।
यहाँ तक परमात्मा कहते हैं अगर कोई आत्मा एक मिनट भी इस पावरफुल स्टेज में स्थित हो जाए, समाने वाली स्टेज में, तो कई घंटे तक उसका प्रभाव रहता है।
हम्म।
और ब्रह्मा बाबा की प्रैक्टिकल जीवन ऐसी थी, ब्रह्मा बाबा सवेरे सवेरे एकदम बाबा के स्नेह में खो जाते थे और फिर उनके दृष्टि से, उनके बोल से लोगों को अनुभव होते थे। जैसे दृष्टि वरदानी बन गई, बोल वरदानी बन गए, तो बाबा भी अपने समान बच्चों को बना रहे हैं कि बच्चे ऐसा समाने का अमृत वेले अगर योग करो, कुछ समय उस स्थिति में बैठ जाओ तो उसका प्रभाव जो है वो सारा दिन रहेगा।
परमात्मा कहते हैं कि जो अति प्यारी वस्तु होती है वह सदा समाई हुई रहती है। यह है महारथियों का मिलन अमृत वेले का। बाप दादा भी चेक करते हैं कौन कौन कितना समीप है। जैसे मंदिर का पर्दा खुलता है दर्शन करने के लिए, वैसे अमृत वेले की सीन भी होती है पहले मिलन मनाने की।
सवेरे सवेरे कई भाई बहनों के बड़े अच्छे अनुभव होते हैं। रात को जल्दी सो जाते हैं, कोई दो बजे कोई तीन बजे उठ करके ऐसे योग करते हैं।
हम्म।
लेकिन परमात्मा ने जो हम सबके लिए अमृत वेले का समय निश्चित किया है, जो ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सभी सेवा केंद्रों पर चलता है, वो है चार बजे से पौने पाँच बजे तक।
जी।
और उस समय सभी जहाँ भी होते हैं अगर बड़े सेवा केंद्र पर हैं तो वहाँ संगठित रूप में बैठ कर के योग करते हैं, और अगर अकेले अकेले घरों में रहते हैं तो अलग स्थान पर चारपाई छोड़ करके, कई लोग होते हैं जो समझते हैं योग ही करना है, नींद से उठे बैठ गए चारपाई पर और थोड़ी देर परमात्मा से रूह रियान की, योग किया और फिर सो गए, तो वो योग नहीं कहलाता।
जी। हम्म।
योग के लिए जैसे कि स्थान छोड़ा, बिस्तर छोड़ा, अलग स्थान पर बैठ करके बहुत फ्रेश हो करके, बहुत खुशी के नशे के संकल्प लेकर के, अच्छा वातावरण क्रिएट करके, अच्छे गीत बजा दिए जाएं, अगरबत्ती लगा दी जाए, सुगंधित वातावरण हो, लाइट चेंज की जाए और उसके अंदर वातावरण शुद्ध है, बैठते ही योग लग जाए।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा वो दृश्य देखते हैं कि जैसे मंदिर का पर्दा खुलता है तो भक्त लोग भागते हैं दर्शन करने के लिए, ऐसे ही सवेरे सवेरे का समय होता है और बच्चे मिलन मनाने के लिए दौड़ते हैं कि बाबा के पास हम जाएं, बुद्धि योग की दौड़ है।
हम्म। हम्म।
और उसमें कई लोग पीछे रह जाते हैं, कई आगे आ जाते हैं।
हम्म।
जितना जिसका स्नेह है उस स्नेह के आधार से समीपता का अनुभव करते हैं, और स्नेह की कमी है तो बातें करते रहते हैं, रूह रिहान करते रहते हैं, महिमा गाते रहते हैं, लेकिन समीप नहीं आ पाते।
परमात्मा कहते हैं कि हर बच्चा अमृत वेले का मिलन मनाने लिए फर्स्ट नंबर मिलन मनाने की दौड़ लगाने में तत्पर होता है। बाप चकमक है ना, तो ऑटोमेटिकली जो स्वयं स्वच्छ होते हैं वह समीप आते हैं। बाहर की रीति से चाहे कोई कितना भी प्रयत्न करे, लेकिन चकमक की तरफ समाने वाली स्वच्छ आत्माएं ही होती हैं। वह दृश्य बड़े मज़े का होता है। साक्षी होकर दृश्य देखने में बड़ा मज़ा आता है।
चकमक चुंबक को कहते हैं। जैसे चुंबक शक्तिशाली है और सुई साफ है तो बहुत दूर से चकमक सुई को खींच लेता अपनी तरफ, वो एक धक से पहुंच जाती है।
जी। हम्म।
लेकिन अगर उस पर कोई जंक चढ़ी हुई है तो चकमक कितना भी शक्तिशाली हो, लेकिन वो जंक वाली सुई वो नज़दीक नहीं आती।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं जो आत्माएं जितनी शुद्ध होती जाती हैं, पवित्र होती जाती हैं, हर प्रकार के बंधनों से, तमोगुण से न्यारी होती जाती, पवित्र होती जाती, परमात्मा चकमक चुंबक उसको खींच लेता है। तो सवेरे सवेरे के मिलन में परमात्मा ये दृश्य देखते हैं।
जी। हम्म।
कई बच्चे तो एक सेकंड में ही झट से उठे, आँख खुली और चकमक की तरफ खिंच के आ गए।
हम्म।
और कई मेहनत करते रहते हैं, युद्ध करते रहते हैं, बातों में समय चला जाता है, रूह रिहान में समय चला जाता है, लेकिन वो अनुभव नहीं हो पाते।
जी। परमात्मा कहते हैं कि बच्चों को संकल्प उठता है कि बाप वतन में क्या करते रहते हैं।
ब्रह्मा बाप साकार रूप से भी अव्यक्त रूप से अभी दिन रात सेवा में ज़्यादा सहयोगी बनने का पाठ बजा रहे हैं। क्योंकि अब बाप समान जन्म मरण से न्यारा, कर्म बंधन से मुक्त, कर्मातीत है, सिद्धि स्वरूप है। इस स्टेज में हर संकल्प से सिद्धि प्राप्त होती है।
ब्रह्मा बाबा जब साकार में थे तब भी परमात्मा के कार्य में सदा सहयोगी थे, सदा उनको विश्व कल्याण के लिए चिंतन मनन चलता था।
जी।
लेकिन फिर भी साकार बंधन शरीर का भी था, शरीर की भोगनाएं भी शरीर के साथ थी। उस समय से जब अव्यक्त हुए तो जैसे समान दोनों आत्माएं बन गई। जैसे शिव बाबा जन्म मरण के चक्कर से न्यारा है, सदा कर्मातीत है, संकल्प शक्ति से सेवा करते, ऐसे ही ब्रह्मा बाबा जब अव्यक्त हुए, संपूर्ण हुए, तो इस बंधन से, देह और देह की दुनिया के बंधन से मुक्त हो गए।
जी।
आत्मा सिद्धि स्वरूप बन गई और जो संकल्प करते हैं वो सिद्ध होने लगता है।
जी।
तो परमात्मा ब्रह्मा बाबा का मिसाल दे करके बता रहे हैं कि ब्रह्मा बाबा की आत्मा जो साकार में सेवा करती थी उससे भी अधिक कभी अव्यक्त रूप से बाप के साथ मददगार है और वो बहुत फास्ट स्पीड से बच्चों की सेवा में सहयोग दे रही है, क्योंकि वो कर्मातीत है।
हम्म। जी।
उसके जो संकल्प उठते हैं वो सिद्ध हो रहे हैं। वो जन्म मरण के चक्कर से अलग है।
हम्म।
परम धाम भी नहीं गई, शरीर छोड़ने के बाद जन्म भी नहीं हुआ।
जी।
शिव बाबा के साथ मिल करके बाप और दादा दोनों कंबाइंड होकर के पूरे विश्व की सेवा में लगे हुए हैं।
बिल्कुल।
और ऐसे समय में उस स्टेज में जैसे शिव बाबा की स्पीड बहुत फास्ट है, ऐसे ब्रह्मा बाबा की उनके समान बन गई। जब बाबा अव्यक्त हुए 69 में, जो साकार में ब्रह्मा बाबा के द्वारा महावाक्य उच्चारण हुए थे कि बच्चे विदेश में जाएंगे, जगह जगह पर सेंटर खुलेंगे, लाखों बच्चे हो जाएंगे, उस समय तो बहुत कम संख्या थी।
जी। जी।
लेकिन बाबा के अव्यक्त होते ही सेवाओं की स्पीड इतनी बढ़ गई, चारों तरफ से सेंटर्स खुलने लगे, हजारों भाई बहनें इससे जुड़ गए।
हम्म।
तो उसका कारण यही बना, बच्चे तो साकार में कहाँ कहाँ पहुँच सकते हैं, लेकिन अव्यक्त रूप में ब्रह्मा बाबा ने बहुत सेवाएं की और दूर बैठे हुए विश्व के किसी भी कोने में बैठा हुआ बच्चा ये अनुभव करता है कि जैसे बाबा को याद किया और बाबा हाजिर हो गए।
जी। जी।
बुद्धि का कनेक्शन है, बहुत स्नेह का कनेक्शन है।
हम्म।
किसी भी स्थान पर कोई बैठा है, दिल से बाबा शब्द उच्चारण करता है और बाबा की हाजिरी का अनुभव करता है। इतनी स्पीड है आत्मा की, रॉकेट भी उसकी स्पीड में नहीं पहुंच सकता है।
बिल्कुल।
आत्मा की इतनी स्पीड है कि बाबा कहो और बाबा वतन से बच्चे के सामने हाजिर हो जाते हैं।
बिल्कुल।
और ऐसे कई जगह पर अनुभव होते हैं कि ब्रह्मा बाबा जैसे हमारे साथ साथ रहते हैं।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि जो संकल्प किया वह सत्य, इसलिए चारों ओर संकल्प की सिद्धि रूप से सहयोगी है।
वाणी से संकल्प की गति तीव्र होती है, साकार से आकार की गति तीव्र है। जो संकल्प से सेवा का पाठ है वह भी सत संकल्प, शुद्ध संकल्प।
क्योंकि वाणी कभी-कभी कोई को समझ में आती है, कोई को नहीं समझ में आती है, लेकिन संकल्प में अगर वो श्रेष्ठ भावनाएं हैं, शुद्ध भावनाएं हैं, संकल्प सत्य है, तो सत्य संकल्प सिद्ध हुआ पड़ा है।
जी। हम्म, हम्म।
तो ब्रह्मा बाबा जब साकार में थे तो वाणी के द्वारा हम सबकी पालना की, भावनाएं भी थी, सत्संकल्प भी थे उस समय भी, लेकिन एकदम शुद्ध भावनाओं से भरपूर संकल्प, वो संकल्प अव्यक्त होने के बाद एकदम प्योर हो गए।
जी।
और प्योर संकल्पों के आधार से जो संकल्प उठता है वो हो जाता है।
हम्म।
साकार में स्थूल में बंधे हुए शरीर के साथ है, सब जगह नहीं जा सकते, न अव्यक्त रूप में तो कहीं भी कभी भी पहुंच सकते हैं।
जी।
तो साकार से अव्यक्त की सेवा स्पीड में बढ़ गई, वाणी से संकल्प की सेवा की स्पीड बढ़ गई।
जी।
तो इसलिए डबल सेवाधारी चारों तरफ भी विश्व में सेवा केंद्र खुल गए, इतने सब बच्चे तैयार हो गए।
और इसीलिए परमात्मा कहते हैं आपकी है ज़्यादा वाणी द्वारा सेवा, मनसा से भी है लेकिन ज़्यादा वाणी से है। लेकिन ब्रह्मा बाप की अब सत संकल्प की सेवा है, तो तीव्र गति होगी ना। तो अभी सेवा का पाठ ही चल रहा है, सेवा के बंधन से मुक्त नहीं है, कर्म बंधन से मुक्त है। भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हमें रूहानी शक्तिशाली अव्यक्त मिलन मनाना है। इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि महारथी बच्चे परमात्मा की याद में समा जाते हैं, अर्थात लवलीन हो जाते हैं। उनका निराकारी स्वरूप व ईश्वरीय गुण सभी को प्रैक्टिकल में अनुभव होता है। परमात्मा ने बताया कि हम जितना ज़्यादा स्वच्छ और पवित्र बनते जाते हैं, उतना ही हम परमात्मा के समीप आते जाते हैं। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, महारथी और अन्य बच्चों के रूह-रूहान और मिलन में अंतर। महारथियों का मिलन अर्थात बाप में समा जाना। उस समय बाप और महारथी बच्चों के स्वरूप और गुणों में अंतर नहीं अनुभव करेंगे। आत्मा परमात्मा में लीन हो जाती है। इस गायन का यथार्थ अर्थ इसमें सिर्फ लीन शब्द नहीं, लेकिन एक के लव में लीन। साकार रूप वतन में सेवा के बंधन से मुक्त नहीं है, सिर्फ कर्म बंधन से मुक्त हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।